एक सहर मा एक जवान युवक्तियो उसको नाम कमल थियो कमल धेरे निरास्तियो इस्ते यो दुन्या मा सबैले स्वार्थी मातर देख्थी उसलाई सदे लाग्षकी उसलाई कसले माया गरते न कसले वास्ता गरते न सबैले आपनो समन्ध मा स्वार्थ राक्षन वा आपनो माप्तों ने वित्तिकाई सवायले उसलाई अफ बात तार डाराख्चना। आमरो जीबन मा पन येस्ते वंचा, आमी सदे कसे को साथ कोच्छ। र जबा आमी कसे को साथ पाउना सक्टेनों, आमी एकलो महस्स करच। आमे महसुस करचव कि यो संग्सार मा महस अस्तो कोई चैना मलाय कसले वास्ता गर देना तरा हामे बिर्शन चाव अनांत सबैलाय एकलाय जाना परचा त्यो बेक्ती आपनो एकलोपन बाता धेरे दुखी थियो जसको कारण उसको मन मा धेरे बिजार हरु थिये त्यो ज़ी ही सोचे रहो त्ये ही भातोमा अगारे भढ़ी राय को थियो तपा बातोमा एकलो आश्रम देख युँँँँँँँपहे Tahit तिर लाग्यों तब उस्ते देख्यों कि एक जना गुरुले आपना चेला हरु लाई ध्यान गर्ण शिकाव दयो लूंधियो प्रति चेला हरुमादे एकले आपनो गुरुलाई सोदे गुरु यो ध्यान की हो राई यो तपसे गरेर आमीलाई के फाइदा हो चा तब गुरु ओ यो बिडदर इस सभई कुर आ सुनी रंक तियो दौडेर गुरु का औं कैयरा भनन भाले खाले गुरु एदी ध्यानले हामीलाई एकल बनाउंच बने इसको मतलब मा deceले aching देतले त्याहनको साराय अभे एकलाई चु तरब मै एकलाई चु ख्याहिनो आपनो बनन सक्छ सोली मेरो खेल राक्स रवा है न में एकलई हीदि रायँकुशू इससभय कुराः शुने रह गुरो ले büyükच श्म्टव परेंड है येंदे तीमी एकलाई छो बदे पम्रों संपुर परेवार तीम्रा शातिःभाई इसस्थ्त101 कता जाती गुरू इससुच्वा आये कुछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु तर्टा गर्तेर मुन्च, मिरुप पचारे कोई छेना, तपाय आपई देखना सक्ना चुछ, कमल को इस सबय कुरा सुनेरा, गुरु मुश्कुराउन धालू भयो, रभनू भयो, बाला, तिमी मा बात की चान्च, हे गुरु मा तपाय को सिष्चे बना चान्च, मलाय साथी च मात्र मा निराए गर्ना सक्चे मुनेचु, की मैले तिमीलाई मेरु सिष्चे बनाउने की न भनाउने बनेरा, तर तिमीले मेरु तर्फभा बात, युटा कुरा स्विकार गर्णो बढ़्चा, एदी तिमीले सक्चाऊ बने, इ तीस दिन बित्र त्यान अभ्यास कर्ना पर तिम्रो ध्यान खाच, कमले जाहते हो, हे गुरु मा एकलाईचु, मा संगा कोई चैना, तब गुरुले कमलाई बनाउने बनाउने, ठीक चा, अब ध्यान गर्ण, तिमीले बचन देका चाऊ, अब इ तीस दिन हरुमा, तिमीले ध्यान अभ्यास कर्ने चाऊ, गुरुको सला गुरुले कमलाई बनाउने, तिमी बसन शक्छो, चति बीनाचाण, कहे शमस्या बाया बने, उठेर रहर आईटना शक्छो, ये ती बहनी सके बाची, गुरु तिहां बाठने बायो, ब्यान खेरी कमलाई आयरा साथन बायो, तिमी को संगा कुरागा आटाय चाऊ, कमले गुरु आखा बंद गरेरा बसे। अब भालाग। आखा बंद गरेरा बसे। भालाग। ध्यान त्यो कुरामा केंदरिट पुँँच रा आपनो ध्यान कते जाना न दुगुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु कोई चाहिना मो को संग कुड़ा गरू अईले समा एक सब्दा पनी बोले को चाहिना तब कहा बाटाऊचा इचार को सोर आरू रजबा मो एक सब्दा पनी बोल दीना तेसो बाए मो कसारी अरूप लागी बाधा को कारण बनना सक्छू तब गुरूले बनना ठीक्छा ध्यान अब्यास करा तब कमल ले बने ये गुरू किये मा तपाईलाई सोर्ण सक्छू तब गुरूले बननुचा सोद की सोर्ण जान्चा गुरू तपाई बननुचा बर्तमान समयमा भाहिरेको कुनेपनी कुरामा ध्यान केन्रेट करा तर जब मा आपना स्वास परस्वास मा वा नीरांतर भाईरायक कुरा मा ध्यान केंदरित गरने प्रयास करचू, मिरो ध्यान रह देना, नीरांतर पल पल घुमिरा आचू, कोईले केई सम्झन थालचू, कोईले अरू केई सम्झन थालचू, ती पुराना कुराहरू, ती पुराना याधरूले मलाय चोर देना, इजो त गुरुको हाचुको कारण गोजेना, भोली पल्ट ब्यानाई गुरुले कमललाई वन्नुवाई। कि गर्दे छू। कि एती धेरे अल्ची गर्दे छू। चारे तिरे आलासे छ, आलासे लाई तीमी बाटा हटाय देव, नत्र तीमी माथे आवी उनेच, अने तीमी सदै तिसाई को अधिन मार आनेच। कमलले वन्नुच, गुरु, तपाई दिन दिने योटे कुरा वन्नुच, या कोई छ, कसलाई नभेटनो, या कोई छ वन्नुच, तब गुरुले कमललाई वन्नुच, ठीक्च, अभ्यास करना जाओ, कमलले गुरुलाई वन्नुच, गुरुर, मसंग योटा प्रस्न च, एद तो पखे कुई किरपाल्य ऐले मा पहले बन्दा राम्रो शंगा ध्यान गरना सक्छेम उंचूू। तर रम अजै सामना गरी रहेकूचू। तर रह उटा समस्याच्छ। जब मेरो स्वास्परसास मा ध्यान केनरिट कर्छू। मेरो दिमाग एक्काकर हुन्च। और मा पहिले बन्दा धेरे राम्रु चंगा ध्यान केनित करना सक्छू। तर ध्यान गर्दा मलाई निन्रा लागना थाल्चा। तेस पची निन्रा लाग्चा, मा अब ध्यान गरना सक्छे मोधीना। तेसपची मलाई निल्णा लागन थालच रम फेरे ध्यानमा परकन असमर्थ होंचू। कमलको योक पुरा सुनेर गुरु ले बन्नोंच। कि यो राम्र कुरोओ के शो भन्दे जान्नोंच। पलिपलत बिहानै तेहां बाटा गुरु पुग्णोंच अने बन्नोंच। सब्सक्राइब दोपेद दोची और सब्सक्राइब दोडेंः और दोडें दोटी ध्यां को सब्सक्राइब केंदेट करचु बिचार हरुको बाधी आऊँच आखाक अल्दा मैली ए थि धरी बिचार हरु देखे को चाईना इपचा इस्ता बिचार हरु मेरो दिमाग माऊच अजा सम्म सोचेको पनी चाईना मलाई केई थाचाई ना इनेर को बारेमा यो सब किना भायर है कोच गुरु गुरु ले कमल को कुरा सुनेर बननु भयू। ठीकच यो किये भाहिरा एकुछ पचिताओंच। एथी बन्दै गुरु जानु भयू। बलीपलत ब्याने गुरु लाठी लियर तिया आय र युपक्लाई भने। मैले ती मिले पहिले ने भने सक्ये कुछू की मलाय मन नपर् आज़ पनी या र बसे कुछू मति वर बखबख सुन्चू मति मिले युँ आश्रम भाटा तुरुन ते निकाली दिन्चू। कमल को युँ भनाय मा जवाब्दी दे गुरु भन्नुंचू। तिम्रण आपंत तिम्रा शत्रु तिम्रा रहर इस सबय तिमी लाई भेतना आऊच। कंमल्ले गुरुलाए बंचा, मलाई भेटना कोही याऊँ देना, मai याँ येकलि आयेको थी, म्हाँ येकलि suppose, कोही चाहि ना, गुरुले भन्न बए, अब कोही तेम्र ध्यानमा आये वाने, मलाई बना, कंमल के गुरुको कुरालै कऱान करचा, और तुरुन्त नंति केही ब बोलायको महासुस करदेचु। म मेरो जेठो दाजो की सिर्मती अरतात मेरी भाउजुले मेरो जेठो दाजो संगाराम्र व्यवार गरी रनु बयकुचाई नौ। मेरी पेरे मीकाले पनी मलाई सोती रहेकी चिन की दिमी मा संगा बिया गर चकी गर देनो नवाय मा अर्के संगा बिया गरू उनी पनी धेरे दुखी चिन रहे एथी मात्रा वे न जसको पछारी मैले कही रीर लियेको थिये आजवु मेरो रीर मागना आयको च मलाई ठागी बन्देच गाली गर देच रह उसले संगा इली रहे कें सत्तुर लाई पनी लिया आयको च तरह मिरो सत्तुर अरू मलाई मार चाहते नन वांचन दिमीत मारे चागे उ रके मारने कमल केही बियर सांत बायो केही समय पची फेर हुष्ले भन्न धाले गुरु अहले म संगा धेरे ठूलो खर च, मसंगा धेरे संपतिच रह महले अरू मेरे मेरे पिरिमीका संगा बिव्या गरेकचु रह अहले मा उच्छब मनायरा messaging कमल फेरी संत बायो के समय बची फेरी एक बटक उनी गुरुलाई बन्चान। गुरुले मलाई मार्ना खोजदे मुलाँच योपनी भन्णुँच की एते भीडली एर कीना आयो। का चाओ। उनेरो संगय जाओ। म संगय एकलाई हिदनु परचा। गुरु तपाईले के भन्णु बयो। तपाई सर्दै भन्णु उन्टियो। सभैलाई छोड़नु परचा। तर मैले केहीं देखीना। तर आज मैले ती सभैलाई देखे। जसलाई साथ माले आये को थिये। सभै म संगय चन। तर मै कीना सोचु। मा धेरे बेचाइन चु रा मेरू बेचानी को कारान की हो। गुरुले सबय कुरा ध्यान दियार सुने रा तेस्पचे चूर्चा पुठेर छोटे। गुरु मुहा का आयनान। तर कमले दिनाव ध्यान गरी रहेको थे। एक महीना पची गुरु तियां आयको गुण भाय। अनि कमले भन्ना धाले। मा सदै मेरो भिल्लाई सात्मा लई जान्चू। तेसिले आजमेली तेव भिल्लाई पठाय कुछू। दो मा आफैसंग नभाय कु महसस करते चू। एक परम सांती अब मेरो जीबन मा कुणही समस्या चायना चस्तो लाग्रेचू। तब गुरु ले कमल्लाई भन्नुचू। तिमी चाहन चाओ भने यो यकुरु पन लेर आपनो संग्सार्प जाना सब्चू। सारा भेत तिमरो सात्मा हुन्चू। तर पनी तिमी एकले हुने चाओ। याद गरा कि तिमीले धेरे कुरा सिखनू छा यो मारक अजय सुरू हुनाई छा तेरे अगलो छा यो बात्टो सांती पुर्वक उन्छा तब मात्र सुरू हुन्छा जब तिमीले आफ़ेलाई सांत बनाऊ छा कमले गुरुले नमस्कार गर चार वन्छा ये गुरु मा आपनो घर फरकना जान्छू मा आपनो संग्षार मा फरकना जान्छू ताकि मा आपनो जिमीले पुरा गरना सकू ता साथ साथ यो बात्टो मा अगारी बरना सकू एत्ती भनेरा कमल सांत बायो अने गुरुले मुष् को खथा सुन्च वएता मान्शे को जार कोईले पुरा नहुने डौड मा लागने छा जोन उसको जन्मबात शुरू अंचार मर्दासम मा पनी लागी रांचा तर की तपाईले यो डौड के हो बनेर कोईले दिहान दीनू भाईको छा तपाई कसको पचाडी डौडी रहनू भ पुल्टु जीबन को सभेवन्दा ठुलो दुख कियो बनेरा सुचिरांच। कती मानिशले तेसको सही अर्थमा उपबोग गर्न पाये का चाहिनान। जुन भाउतिक बस्तोरु आपनो सांथिको लागी राहे का थिये। तेही सुख सम्रिती उसको दुख को कारण बनना पग्यो। जब उसले पैसा कमाये को थिये न रपाये को मा दुख थियो। रपैसा कमाये पची तेही पैसा उसको चुराचरी वा उसको लागी जगडा को कारण बन्च। તવગ कसरी ખુશીકો पશાધી દંજા આજકો કથા તપાય લઈ સુનાંન ગેરએક સું आजा को यो कथामा हराउन वन्दा पईले तपैलाई जीवन को सबय वन्दा थूलो दूखर सबय वन्दा थूलो कुछी तायाउमेचा। सबय सुख सुभिदा उनकई हातमा थियो। पजारू मानिस काम करते। जो उन्षको नजेक उभिन्थे। तर मुष्ण सबय है धोकाई रहाऊ है पानी आज अफुल्ए सबय वन्दा गरिब मांदाया को कुछी। तियो मांचे सबे बंदा गरी बोंच, सबे कुरा भाय पनी एकलाई, धन्वा भावतिक सुखा सुविदाले आपनु मन पुरा गरना सकते न, अन्य महसुस करना तालेव तर अब धेरे दिलो भाई सके को तियो, जीबन मरको कमाई खेर गाय को महसुस भाय तालेव आफुले कमाई को सबे कुरा उसलाई बेर्था लागना थालेव, यो महसुस भाय की उसले जीबन मा पहिले कहले भाय को थिये न, उसको जीबन मा इस्तो पहिले कहले भाय को थिये न, एदी उसले यो पहिले ने थाप आय को भाय, उसले रोकनारा सोचना सोरनी थियो सोचने थियो की उसले के जम्मा गरी रहेकोच, तेवा साथ से जम्मा गरना लाइक छ, एदी उँ आयेको भए, पोईलेने थाथ यू, जीबन मा सार्थाता कोजने प्रयास करते, मन पूरा गरने रहस्चे कोजते, जसले जीबन लाइ पूरा बनाई थियो, उसले आपना बाको बाटो आये कुछू, जती बाटो आये कुछू, साइध मग गलत बाटो मा इरेको थिये। अब एती धेरे समय बाकी चाहिना, की फेरी नया बाटो मा नया यात्रा शुरू गर्चू। उसलिए आपना दोभई चरालाय भने की शुरू की यो थाचा। संसार को सबय की उना जक्छा। बुबा, तपैसंग सबय कुला चा। तपैसंग सारा धन संपती चा। वरिवार सारा तपैको साथमा चा। तर पनी तपैलाय असंबब चाह जस्तो लाग्छा। उसको जेटो चुरूले बने। बुबाले उसलिए बुजावना कोजे कुवू, तियो सबय कुला चोरेको महसूस करते। परिवार रूपया धन उस्ते रहे रहायं छा। अंधे मा, की म संगही जान सा, की म संबदा चाहि perfectly agreeland, की म शंघ की सबय खराब句 dairy शब आ पधा भाहर पनी मैल इन सकती न उसको च्वराले प्रस्णो शो देखिए बाबा तियो सबे शंचार मा की जम्मा ओन्छी नासपौई अब उसको मन मा योटे प्रस्णा उबजी रहेका थियो तर यो कुड़ा को जवाफोनी संग थेना तेसेले चोराले के जवाफोनी ने उसले चोराले बने चोरा, मा आफा यो प्रस्णा को उत्तर खोज़ देचु ये दि मांचे सबय कुड़ा को बाब्जुत एकलो छ उसले तीस पहुतिक सुखत सोभिता उपोवग गरना सक्थेना बने तियो सबय बना ठुलो दुखाओ मा विश्वास गर चो कि संचारको सबय बना ठुलो दुखाना यहिँ सवय बंदा ठूलो दुखाचा ती मिलाई सवय कुरा भय पनी एकलो महस्य सुन्चा तरा उल्टो संसार मां सवय बंदा ठूलो खुछी की उना सक्छा मेरो चोरार रहे पनी थाचाई न की मक्ये चाहाँचु तब उसली तब उसको बाबुले चोरार ले कथा सुनावनोंचा चोरा सुना एक गुरुले आपना सिसेर लाई प्रस्ण गर्णु वयो की सवय बंदा आनांद क्यो सवय चिलारो ध्यांदेर आपना गुरुप परवचन सुन्दै थी साजको समय थियो मंदा हवा चले कथियो रुका पात हरो हल्ली रहे का थी आकास्मा चरा चरूंगी हरो चले रहे का थी उडिए गाम आयो सवय सीसेरो सेट अपड़वन आय तो सवय चिला हरेले आपनो गुरु बात यो प्रस्ण गोतर थाप आए तर त्यो बंदा पईले गुरुले आपना चिला हरे प्रस्ण सोते एक सीसेले बने कि गुरुदेव संसारको सवय बंदा खुसी थेकृं शरीर स्टेतर में रोग्छा वमे बिवत्य। ऐल दो हो ची डिवाना अलारie पकेंगगोरी सतिए घ्ली डाली गेलавा क् Państwo प powiedz कि उननना मन विश्वास जिवन मासावय वन दाख कुषी मानीच तेहीं हो जक्सक कुमलीघ्च चर मं कसरी खुषी हों न सक्छ पनी जोवत्य दैसेशिए बने कि गुरुदे मन कॉईले संतोस्त वो दे न एदिह आमिले कुणे तर अपनी इसको लोब बरताई जान्चा, अब गुरुले सवाई सिस्योर ले सम्झानू थालनू बायो, अनिभननू बायो मानिन्षले कईले बुजद सखड़ेना कि उसको मन सधाय खाली राणच तर ब्यर्थ चिंतामा निर्थप चिंताको लग्छे सिर्जना गरे राएर, मनलाई बाधेर सदाय खाली राणू थियो तियो मन फोरे ले भरे दियो, तेसे ले तो बचवन मा सदै खाली उने मनले अरेक खेल मा पने आनन्दा कुछ दियो एकांत मा सुक शांति पूरा थियो, अब तेही मनले सबय कुरा प्राप्त गरने चा मेरो बर्तमान मा एक सुत्र बाट आपनो सम्पूरा जीवन लाई बर्तमान मा परिवर्थन गरना सक्किन चा सुस्मका भोगलाई पूरा आनन्दा को साथ मा अर एक चीज को भोग गरना सक्किन चा हामीले सरीर मा मन र दिमागलै एक थाउ मा संगधित गरना सक्छाू तर आपनो जीवन मा उसको सांतिको अनन्दे लेदे सक्णू जक्णू जबह ले थुला थुला योकी पहा धरुमा तपसया गरे र आपनो जीवन प्राप्त कर दाचाू। परकास उदेव के ज्यान होनु अत्ती आवसिक्छा, तपाईले आफनो मनलाई कईले बनी बुजाउन होन्ना, मन बुजाउनो यो संचार को सवय बन्दा कथिन कारे हो, एदी तपाई मनको मुक्ती बर्तमानमा ज्यान तान्ना प्रेस करना सक्नु जबने तपाईले देरे कार जोंचा यो बिर्यात कारे ले ठूलो बल, thूलो सफलता आशील करे रर प्रेम लाइ ठूलो बनाय तियो बने यो बनी बली बनाउने प्रेस करना ले तपाईमा तना अबाउने चापाईले ऑन्नु बाभूले कथा शनाउन दै बन्नु बैयो मैले के बुजाउनो कभजे अब चुरा अर ले भावाले की भन्नों खोजनू बैको धियो बुजी सक्ये का थिये